प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, राम राम सा। मैं डॉक्टर शंकर चौधरी आप सभी का Apex Classes Edutech online platform पर हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम हिंदी विषय के अंतर्गत जो व्याकरण प्रकरण है उसकी शुरुआत, उसकी भूमिका जीरो से चालू करने जा रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि हिंदी व्याकरण आपको एकदम अच्छी तरह समझ में आ जाएगी। बशर्त जैसा जैसा हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं आप उनको सोच विचार कर, मनन करके या हम यूं कहें चिंतन करके अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं दोस्तों कि अगर आप ऐसा करने में सक्षम होंगे तो आपको हिंदी व्याकरण बार बार पढ़ने की कोई भी आवश्यकता नहीं होगी। तो शुरुआत करें। हाँ जी, देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले हम लोग शुरुआत कर रहे हैं यहाँ से। ये दो शब्द आपके सामने मैं लिखने जा रहा हूँ, एक तो हिंदी है और एक हम लोग लिखते हैं हिंदी। ऐसे दोस्तों आप लोग देखते होंगे एक शब्द है शंकर, और कहीं दफ़े आप लोगों ने देखा भी होगा शंकर। ऐसे दोस्तों हम बात करते हैं संचय और संचय। जी हाँ, संचय और हम बात कर लेते हैं संचय। जी हाँ, आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये उठता होगा कि साहब ये क्या है, तो मैं जैसा कि आपको बता चुका हूँ कि हिंदी व्याकरण की हम लोग एकदम जीरो से शुरुआत करने जा रहे हैं। हिंदी व्याकरण हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले ये जानना जरूरी है कि शुद्ध हिंदी शब्द हम लोग कैसे लिखें। तो दोस्तों हिंदी और हिंदी, शंकर और शंकर, संचय और संचय, यानी कहने का मतलब है हिंदी के अंतर्गत ये दोनों ही रूप प्रचलित है। लेकिन आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता है कि इन दोनों रूपों में से कौन से रूप शुद्ध और क्यों माने जाते हैं। तो दोस्तों वैसे अगर बात करें व्यवहारिक दृष्टि से तो दोनों रूप शुद्ध है, यानी हम यूं कह सकते हैं कि हिंदी आप ऐसे भी लिख सकते हैं और हिंदी आप ऐसे भी लिख सकते हैं। शंकर, शंकर, संचय और संचय दोनों रूपों में आप लिख सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात करें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से तो इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप द्वितीय रूपों की अपेक्षा अधिक शुद्ध व प्रामाणिक माने जाते हैं। यहाँ एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, वो ये है, मैं ये नहीं बताने जा रहा कि साहब केवल यही रूप शुद्ध है और ये रूप अशुद्ध है, नहीं, आप ढंग से समझिएगा मेरी बात को। व्यवहारिक दृष्टि से तो दोनों ही रूप शुद्ध है, यानी आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं इनको और आप ऐसे भी लिख सकते हैं। लेकिन अगर दोस्तों बात करें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से, तो इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप द्वितीय रूपों की अपेक्षा अधिक शुद्ध व प्रमाणिक माने जाते हैं। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये उठता होगा कि साहब हम तो छठी क्लास से हिंदी ऐसे ही लिखते आए हैं और आप ये कह रहे हैं कि इन दोनों रूपों में से प्रथम रूप अधिक मात्रा में शुद्ध और प्रमाणिक है, तो ऐसा क्यों? तो आप जानिएगा, ये दोनों रूप है और इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप, जी हाँ, प्रारंभिक सभी रूप अधिक मात्रा में शुद्ध क्यों? ऐसा क्या कारण है कि इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप अधिक मात्रा में शुद्ध और प्रमाणिक माने जाते हैं? यानी बात आप समझ गए होंगे, दोनों ही रूप शुद्ध है, लेकिन इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप द्वितीय रूपों की अपेक्षा अधिक शुद्ध व प्रमाणिक क्यों माने जाते हैं? तो दोस्तों ये आज की बात नहीं है, ये बात है सन 1935 की। और सन 1935 में हिंदी के एक बहुत बड़े और नामचीन विद्वान हुए और आपका नाम था डॉक्टर श्याम सुंदर दास। जी हाँ, सन 1935 में डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने सुझाव दिया कि हिंदी में जितने भी पंचम वर्ण है, सुझाव दिया कि हिंदी में पंचम वर्ण, इसका मतलब तो आप समझते होंगे, नहीं समझते तो समझ जाएंगे कि हिंदी में पंचम वर्ण, मैं लिख ही देता हूं, पंचम वर्ण से तात्पर्य होता है दोस्तों प्रत्येक वर्ग का पांचवां वर्ण। अगर हम बात करें के वर्ग का पांचवां वर्ण हो जाएगा ग, या हम बात करें ये, ऐसे हम बात करें न, ऐसे हम बात करें न, और ऐसे हम बात कर सकते हैं मैं। यानी ये सभी प्रत्येक वर्ग के पांचवें वर्ण हैं, इसलिए दोस्तों इनको पंचम वर्ण कहा जाता है। एक बार फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, क वर्ग का पांचवां गे है, च वर्ग का ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, यानी प्रत्येक वर्ग के पांचवें वर्ण को पंचम वर्ण कहा जाता है। तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने क्या सुझाव दिया कि हिंदी में जितने भी पंचम वर्ण है, यानी ये जितने भी पंचम वर्ण है के स्थान पर के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग किया जाना चाहिए। जी हाँ, अनुस्वार ऐसे आप लिखते हैं, ये सिंबल है, का प्रयोग किया जाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये सुझाव सन 1935 में हिंदी के बहुत बड़े प्रसिद्ध विद्वान और आपका नाम था डॉक्टर श्याम सुंदर दास, इन्होंने सुझाव दिया था कि हिंदी में जितने भी पंचम वर्ण है, इन पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग किया जाना चाहिए। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि भाषा चिर परिवर्तनशील है, इसके बारे में डिटेल से हम लोग चर्चा जब हिंदी की शिक्षण विधियां पढ़ेंगे या हिंदी भाषा का उद्भव और विकास पढ़ेंगे, या हम यूं कह सकते हैं कि भाषा के बारे में सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे, तब इस पर विस्तृत रूप से हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन इतना तय है दोस्तों कि भाषा चिर परिवर्तनशील है, जो हमेशा ही बदलती रहती है, और उसी का एक नमूना मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ये बात 1935 की है, यानी आज से लगभग हम लोग ये कह सकते हैं कि 80-82 वर्ष पहले हिंदी के बहुत बड़े विद्वान थे डॉक्टर श्याम सुंदर दास। इन्होंने सुझाव दिया था कि हिंदी में जितने भी पंचम वर्ण हैं, उन पंचम वर्ण के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग किया जाना चाहिए। अब आप यहाँ देखिएगा, ये न क्या है दोस्तों, पंचम वर्ण है, इसके स्थान पर किसका प्रयोग हो रहा है, अनुस्वार का। आई बात समझ में? ये ग भी क्या है, पंचम वर्ण है, किसका प्रयोग हो रहा है बताइए, अनुस्वार का। ऐसे दोस्तों ये ये भी पंचम वर्ण है और किसका प्रयोग हो रहा है, अनुस्वार का। दोस्तों कुछ लोगों ने तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास के इस सुझाव को स्वीकार कर लिया, और जिन लोगों ने डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी के इस सुझाव को स्वीकार कर लिया वो तो हिंदी इस रूप में लिखने लग गए, और जिन्होंने इनके सुझाव को स्वीकार नहीं किया वो हिंदी इस रूप में लिखते हैं। तो व्यवहारिक दृष्टि से तो हिंदी दोनों ही रूपों में शुद्ध मानी जाती है, लेकिन दोस्तों प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से इन सभी रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप अधिक मात्रा में शुद्ध व प्रमाणिक माने जाते हैं। और अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठ रहा होगा कि साहब क्या वर्तमान में जो एनसीईआरटी की हिंदी की किताबें प्रचलित है या जिनका प्रचलन है उनमें हिंदी शब्द कैसे लिखा जाता है? तो जैसे ही क्लास समाप्त हो तो उसके बाद आप जाके देखिएगा, कक्षा 6 से लेकर 12 तक की जो हिंदी विषय है उसके ऊपर हिंदी आपको इसी रूप में लिखा हुआ दिखाई देगा। अर्थात प्रारंभिक सभी रूप द्वितीय रूपों की अपेक्षा अधिक शुद्ध व प्रमाणिक माने जाते हैं। तो दोस्तों ये बात तो, तो ये बात तो किससे संबंधित थी कि शुद्ध हिंदी शब्द हम लोग कैसे लिखते हैं।
इसके बाद में अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये भी उठता होगा कि साहब आप ये भी बताइए कि जिस भाषा को हम पढ़ने जा रहे हैं इस भाषा का उद्भव और विकास कहाँ से हुआ। और दूसरा प्रश्न ये भी आपके मस्तिष्क में उठता होगा कि जिस भाषा को हम पढ़ने जा रहे हैं ये भाषा आज से कितने वर्ष पुरानी भाषा मानी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग चर्चा करते हैं कि हिंदी भाषा का उद्भव और विकास कहाँ से हुआ, यानी कहने का मतलब है कि हिंदी भाषा आपकी कहाँ कहाँ से आई है। तो आप समझिएगा, यहाँ से मैं लिखना प्रारंभ कर रहा हूँ, देखिएगा। कहा जाता है कि संस्कृत सब भाषाओं की जननी है, ऐसा आप लोग भी पढ़ते होंगे और सुनते होंगे कि कहा जाता है कि संस्कृत सब भाषाओं की जननी है। क्या ये बात सही है? ये बात सही नहीं है। संस्कृत सब भाषाओं की जननी नहीं है, यानी अंग्रेजी भाषा की जननी संस्कृत नहीं है। रोमन भाषा हो चाहे वो फ्रेंच भाषा हो, इन भाषाओं की जननी दोस्तों संस्कृत नहीं है। तो ये जो सेंटेंस अमूमन हम लोग प्रयोग में लेते हैं कि संस्कृत सब भाषाओं की जननी है, तो ये बात सत्य नहीं है। तो प्रश्न ये उठता है कि फिर कौन कौन सी भाषाओं की जननी संस्कृत है, तो इसके बारे में मैं चर्चा आपके सामने करने जा रहा हूँ। देखिएगा, सबसे पहले जो भाषा है उसका नाम क्या है? संस्कृत। दोस्तों संस्कृत भी कालांतर में जाने के बाद दो भागों में विभक्त हो गई। एक जो संस्कृत बनी उसका नाम क्या रखा गया है? ये संस्कृत है आपकी वैदिक संस्कृत। जी हाँ, संस्कृत में पहले वैदिक संस्कृत आई और वैदिक संस्कृत के बाद जो हमारी संस्कृत भाषा का उद्भव हुआ वो हो गई आपकी कौन सी? वो है आपकी वैदिक संस्कृत के बाद में जो संस्कृत आई वो हो गई आपकी दोस्तों लौकिक संस्कृत। जी हाँ, यानी हम लोग यूं समझ सकते हैं कि वैदिक संस्कृत के बाद में जिस भाषा का आविर्भाव हुआ वो संस्कृत कौन सी बन गई है? वैदिक संस्कृत। जी हाँ, अब आपके मस्तिष्क में ये भी प्रश्न उठता होगा कि वैदिक संस्कृत से कौन सी भाषा का आविर्भाव हुआ, तो ये भी आप जान लीजिएगा। वैदिक संस्कृत से दोस्तों जिस भाषा का आविर्भाव हुआ उस भाषा का नाम है पाली। आप लोग समझते होंगे, जानते भी होंगे, और जैसा कि आप सुनते हैं कि हिंदी के अंतर्गत एक बिंदी का भी बहुत ज़्यादा वजूद होता है और एक मात्रा का कितना प्रभाव पड़ता है एक मात्रा का प्रयोग होने से अर्थ का अनर्थ भी हो जाता है और अनर्थ का अर्थ भी हो जाता है। कैसे? जैसे हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं, ये पाली है, ये एक भाषा का नाम है। अगर दोस्तों हम बात कर ले ये क्या है, तो ये एक जिला बन जाएगा। तो अगर बड़ी की मात्रा हम लोग लगा देंगे तो दोस्तों ये अपने आप में एक जिला का परिचय परिचायक होगा। अब आप लोग ये से सोचते हैं कि केवल यहीं तक ये नियम काम करता है, तो ऐसा नहीं है। मैं दो और उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूं। आप लोगों ने श्रीमती शब्द को देखा भी होगा, गहराई से पढ़ा भी होगा, और एक आप लोग कई जगह श्रीमती शब्द भी देखते हैं। ऐसे दोस्तों ये एक परीक्षा है और एक मैं आपके सामने लिखने जा रहा हूं परीक्षा। वैसे कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, सुनने में तो समान सुनाई दे रहे हैं, लेकिन अर्थ क्या हो जाता है आप इनके माध्यम से समझिएगा। श्रीमती नाम से पता चल रहा है, वह मती जिसका श्री जीवित है, यानी वह मती जिसका श्री जीवित है, तो वो क्या बन जाएगी दोस्तों? सदवा। आई बात समझ में? अगर इस मात्रा का परिवर्तन हम लोग कर दें तो दोस्तों ये क्या बन जाएगा? वह मती जिसका श्री हेड गुण, तो ये क्या बन जाएगी बताइएगा? विधवा। अब कोई ज्यादा परिवर्तन तो आपको देखने को नहीं मिल रहा और ऐसा लग भी नहीं रहा, लेकिन आप देख लीजिएगा सदवा और विधवा, ये अर्थ अनर्थ किस रूप में हुआ? एक मात्रा की वजह से। ऐसे दोस्तों परीक्षा और नीचे लिखा हुआ है परीक्षा, तो इस परीक्षा का मतलब तो क्या हो जाएगा? आप लोग पढ़ते हैं, इस परीक्षा का मतलब तो होता है हो जाएगा जांच या परख। हम लोग बात करते हैं कि अर्धवार्षिक परीक्षा, तो शुद्ध यही है, लेकिन कहीं विद्यार्थी कैसे लिखते हैं परीक्षा, अर्धवार्षिक परीक्षा, तो इस परीक्षा का मतलब हो जाएगा दोस्तों कीचड़। तो आप बताइए ये क्या हो जाएगा? अर्धवार्षिक कीचड़। आगे बात समझ में? तो मेरा कहने का मतलब है कि हिंदी जो भाषा है उसमें बिंदी का तो अर्थ बदल जाता है, साथ ही साथ अगर मात्रा का हम लोग गलत प्रयोग करेंगे तो निस्संदेह रूप से अर्थ का क्या हो जाता है? अनर्थ हो जाता है। अभी इस पर हम लोग चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि ये चर्चा का विषय नहीं होना चाहिए। ये पाली, और पाली के बाद में आप वापस आइएगा तो सबसे पहले जो भाषा है वो कौन सी है? वैदिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत के बाद जो संस्कृत बनी है कौन सी बन गई? लौकिक संस्कृत। लौकिक संस्कृत के बाद में जो भाषा बनी पाली, और पाली के बाद में दोस्तों जो भाषा बनी उसका नाम क्या रखा गया? प्राकृत भाषा। और प्राकृत भाषा से जिस भाषा का आविर्भाव हुआ, आप अनुमान लगाइएगा, प्राकृत से जिस भाषा का आविर्भाव हुआ बताइए, उस भाषा का नाम रखा गया दोस्तों अपभ्रंश। यहां तक बात समझ में आ गई। अब अपभ्रंश एक भाषा है और इस अपभ्रंश भाषा के भी सात क्षेत्रीय रूप माने जाते हैं, यानी हम लोग यूं कह सकते हैं कि जो अपभ्रंश है उसकी सात शाखाएं मानी जाती है और उनमें से एक का नाम रखा गया दोस्तों शौरसेनी अपभ्रंश। जी हाँ, और इस शौरसेनी अपभ्रंश से दोस्तों जिस भाषा का आविर्भाव होता है वह भाषा कौन सी होगी? हिंदी, जिसका आज हम लोग अध्ययन करने जा रहे हैं। तो एक बार इसका विधिवत क्रम पुनः जान लीजिएगा। सबसे पहले वैदिक संस्कृत आए, वैदिक संस्कृत के बाद में लौकिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत के बाद में पाली, पाली के बाद में प्राकृत, प्राकृत के बाद में अपभ्रंश, और अपभ्रंश के जो सात क्षेत्रीय रूप है उनमें से एक का नाम क्या हो जाएगा? शौरसेनी अपभ्रंश। और शौरसेनी अपभ्रंश से दोस्तों किस भाषा का आविर्भाव हुआ? हिंदी भाषा का उद्भव और विकास माना जाता है। यहाँ से भी दोस्तों प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। अब आपके मस्तिष्क में ये भी प्रश्न उठता होगा कि साहब ये तो हमें समझ में आ गया कि हिंदी भाषा का उद्भव और विकास कहाँ से हुआ, लेकिन अब आप हमें ये भी बता दीजिएगा कि हिंदी भाषा आज से कितने साल पुरानी भाषा मानी जाती है। तो दोस्तों हिंदी भाषा का समय ज्ञात करने के लिए आपको जाना पड़ेगा कहाँ? वैदिक संस्कृत। क्यों? क्योंकि वैदिक संस्कृत से तो हिंदी भाषा का आविर्भाव माना जाता है। तो हिंदी भाषा कितने साल पुरानी भाषा है ये समझने से समझने के लिए या इसका वक्त जानने के लिए हमें जाना पड़ेगा कहाँ? वैदिक संस्कृत। अब मैं आपको समझा देता हूँ ये क्या है। वैसे दिखने में तो आपको जीरो ही दिख रहा है दोस्तों, ये हो गया आपका ईसा। जी हाँ, आई बात समझ में। और इस ईसा के जन्म को यानी ईसा मसीह के जन्म को दोस्तों आज 2020 वर्ष हो चुके हैं, इसलिए वर्तमान में 2020 ईस्वी अग्रसर है। बात समझ में आ रही है? यानी ईस्वी नाम कैसे रखा गया है? ईसा मसीह के जन्म को आज 2020 वर्ष हो गए, इसलिए 2020 ईस्वी चल रही है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब मैं बोनस के रूप में आपको एक और जानकारी दे देता हूं दोस्तों। कई दफा प्रतियोगी परीक्षाओं में यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि मान लीजिए आज 2020 ईस्वी है तो विक्रम संवत कौन सा होगा। तो यहाँ आप समझने की बात ये दोस्तों, विक्रम संवत आपका ईस्वी संवत से सत्तावन साल एडवांस यानी आगे चलता है। तो दोस्तों अगर आज 2020 ईस्वी है तो आपका विक्रम संवत हो जाएगा, बताइए, 2077। आगे बात समझ में, विक्रम संवत नाम कैसे पड़ा? तो विक्रमादित्य नाम के एक राजा हुए हैं और उन राजा के जन्म के आधार पर इसका नाम क्या रखा गया है, विक्रम संवत रखा गया है। और आज विक्रम संवत 2077 प्रगति पे है। यहाँ तक आपके समझ में आ गई। हम लोग यहाँ चर्चा कर रहे थे किसकी दोस्तों, तो यहाँ हम लोग जो चर्चा करने जा रहे थे वो ये थी कि वैदिक संस्कृत आज से कितने साल पुरानी भाषा मानी जाती है। तो 2020 तो समझ में आ गया। जो वैदिक संस्कृत है दोस्तों वो इससे भी पहले की भाषा है। जी हाँ, वैदिक संस्कृत इनसे भी पहले की भाषा है। और इससे पहले की भाषा जिसको आप पढ़ते होंगे, ये जो भाषा होगी वो ईसा से भी पहले की भाषा है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये उठता होगा कि ईसा से कितने साल पहले की भाषा संस्कृत? तो यहाँ मैं बताना चाहूंगा कि जो वैदिक संस्कृत है इसका समय माना जाता है दोस्तों ईसा पूर्व 1500 से लेकर 800 ईसा पूर्व तक का जो वक्त है वो किसका माना जाएगा, वैदिक संस्कृत का। यानी आप ये से समझ सकते हैं, ये आपका 1500 हो जाएगा और ये घटते घटते क्रम ही तो आएगा ना, तो ये हो जाएगा कितना 800, फिर ये हो जाएगा इधर करते करते क्या हो जाएगा जीरो, फिर इधर किस में चालू हो जाएगा प्लस में, ठीक है। तो वैदिक संस्कृत का समय ईसा पूर्व कितने से, 1500 से लेकर 800 ईसा पूर्व तक का जो समय है वो वैदिक संस्कृत का माना जाता है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि वैदिक संस्कृत आज से कितने साल पुरानी भाषा होगी, तो आप देख लीजिएगा 2020 में आप जोड़ दीजिएगा 1500, तो हम यूं समझ सकते हैं कि वैदिक संस्कृत आज से लगभग 3520 वर्ष पुरानी भाषा मानी जा सकती है। अब आपके मस्तिष्क में यह भी प्रश्न उठता होगा कि सब जब कि साहब जब हमें एग्जैक्टली पता चल गया है कि वैदिक संस्कृत आज से 3520 वर्ष पुरानी भाषा है, तो फिर भी आप बार बार लगभग शब्द का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं? तो प्यारे विद्यार्थियों, आप जानते होंगे कि नदी का प्रवाह है, जानते हैं ना, नदी नदी जो बहती है उसका प्रवाह है और भाषा का प्रवाह है एक जैसा होता है। नदी कभी भी एक साथ नहीं रुकती, वो धीरे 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 बहती हुई रुकती है। ऐसे दोस्तों भाषा कभी भी एक साथ नहीं बदलती है। और दोस्तों कहा भी गया है राजस्थानी भाषा में कि आठ कोस पे बाणी बदले। आठ कोस का मतलब 24 किलोमीटर पे भाषा बदल जाती है और तीन कोस पे पानी यानी 9 किलोमीटर पे जाते जाते पानी बदल जाता है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कौन सा कि 24 किलोमीटर पे जाते एकदम भाषा बदल जाए। ये 22 पे भी बदल सकती है, 21 पे भी बदल सकती है और 25 पे भी बदल सकती है। यानी लगभग लगभग शब्द का प्रयोग किया जाना भाषा के लिए प्रासंगिक रहता है। इसलिए दोस्तों मैं बार बार भाषा के लिए लगभग शब्द का प्रयोग कर रहा हूं। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि वैदिक संस्कृत आज से लगभग 3520 वर्ष पुरानी भाषा मानी जा सकती है। इसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं लौकिक संस्कृत। तो यहाँ देखिएगा हम लोग 800 तक आ चुके और 800 भी किस में बताइएगा, ये है आपका ईसा पूर्व 800 से लेकर 500 ईसा पूर्व तक का जो वक्त है ये लौकिक संस्कृत का समय माना जाता है। यहाँ भी आपको ये जानना चाहिए कि लौकिक संस्कृत आज से कितनी होगी, तो 2020 में 800 जोड़ दीजिएगा, लगभग 2820 वर्ष जो पुरानी भाषा है वो कौन सी होगी दोस्तों, लौकिक संस्कृत। आगे बात समझ में। इसके बाद में हम लोग बात करते हैं दोस्तों पाली भाषा की। तो पाली आज से कितने साल पुरानी भाषा है ये भी आप लोग जान लीजिएगा। यहाँ पाली की हम बात करते हैं दोस्तों, तो जो पाली भाषा है इसका समय वापस आपको इधर आना पड़ेगा, ईसा पूर्व कहाँ से बताइएगा, 500 से लेकर अगर हम बात करें एक ईस्वी तक, अब हम प्लस में चालू हो गए हैं, यानी ईसा पूर्व 500 से लेकर एक ईस्वी तक का जो वक्त है दोस्तों वो कौन सा वक्त माना जाता है, किस भाषा का वक्त माना जाता है, तो ये पाली भाषा का समय माना जाता है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि पाली आज से कितने साल पुरानी भाषा है, तो दोस्तों 2020 में 500 जोड़ दीजिएगा, लगभग कितने हो जाएंगे, 2520 वर्ष पुरानी जो भाषा है वो कौन सी होगी बताइए, पाली भाषा मानी जाती है। हम बात करते हैं किसकी, प्राकृत भाषा का समय क्या रहेगा, तो अब आप यहां से आ जाइएगा, एक ईस्वी से लेकर दोस्तों 500 ईस्वी तक का जो वक्त है वो किस भाषा का माना जाता है, प्राकृत भाषा का। प्राकृत के बाद में जो भाषा है उसका नाम क्या रखा गया है, अपभ्रंश। और अपभ्रंश का एक रूप है जिसका नाम क्या है, शूरसेनी। और इसका समय माना जाता है 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक का जो वक्त है वो किसका माना जाता है, अपभ्रंश का। और दोस्तों अपभ्रंश के बाद में जिस भाषा का आविर्भाव हुआ वो भाषा कौन सी थी? हिंदी। और हिंदी भाषा का वक्त क्या माना जाएगा ये भी जान लीजिएगा। हिंदी भाषा का समय माना जाता है एक हजार ईस्वी से लेकर हम लोग यूं कह सकते हैं आज तक। आज तक का जो वक्त है वो किस भाषा का माना जाता है? हिंदी भाषा का। अब आप समझिएगा, हिंदी अगर आपसे पूछा जाए कि कितने साल पुरानी भाषा है तो दोस्तों अब आप अनुमान लगा लीजिएगा, आज दो हज़ार बीस प्रगति पे है और हिंदी भाषा का उद्भव और विकास कब से माना जाता है? एक हज़ार ईस्वी से, और आज दो हज़ार बीस है, तो हिंदी भाषा आज से लगभग एक हज़ार बीस वर्ष पुरानी भाषा मानी जाती है। कई विद्यार्थियों के मस्तिष्क में ये भी प्रश्न उठ रहा होगा कि क्या साहब एक हज़ार बीस वर्ष से पहले हिंदी भाषा का कोई वजूद नहीं था? क्या हिंदी भाषा का उस दौर में प्रयोग नहीं किया जाता था? हाँ, तो आप लोग सही सोच रहे हैं कि एक हज़ार बीस वर्ष से पहले हिंदी भाषा का प्रयोग नहीं किया जाता था। दोस्तों एक हज़ार बीस से पहले अपभ्रंश भाषा चलती थी, इससे पहले प्राकृत भाषा का दौर था, इससे पहले अपभ्रंश और लौकिक संस्कृत और हम यूं कहें वैदिक संस्कृत, ये भाषाएं प्रचलित थी। तो हिंदी भाषा का उद्भव और विकास एक बार पुनः आप समझिएगा, आज से लगभग एक हज़ार बीस वर्ष पहले से हिंदी भाषा का उद्भव और विकास माना जाता है। अब आपके मस्तिष्क में ये भी प्रश्न उठता होगा कि साहब ये बात तो हमें अच्छी तरह से समझ में आ गई कि वैदिक संस्कृत पैंतीस सौ बीस साल पुरानी भाषा है और लोग हमारी जो हिंदी है वो आपकी एक हज़ार बीस वर्ष पुरानी भाषा है, लेकिन आप हमें ये भी बताइएगा कि इस वैदिक संस्कृत की समय सीमा आपने ईसा पूर्व पंद्रह सौ क्यों मानी? तो कोई बता पाएगा? सोच लीजिए, विचार कर लीजिएगा। तो जैसे हम लोग ऑफलाइन में पढ़ाते हैं दोस्तों, तो कुछ विद्यार्थी कहते हैं कि साहब उस ज़माने में वेद लिखे गए थे, पुराण लिखे गए थे। तो ये आपका जो प्रश्न है ना वो तो एकदम, जो प्रश्न का उत्तर है वो तो एकदम गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं सिर्फ आपसे ये पूछने जा रहा हूँ कि वैदिक संस्कृत की जो समय सीमा है ना वो आपने ईसा पूर्व पंद्रह सौ ही क्यों निर्धारित की? इसकी समय सीमा आप ईसा पूर्व आठ सौ भी कर सकते थे, दो हज़ार भी कर सकते थे, अरे भाई चौदह सौ भी कर सकते थे, यानी ईसा पूर्व पंद्रह सौ क्यों निर्धारित की गई? तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की यानी जो भाषाएं हैं, ये सारे की सारी जो भाषाएं हैं ये है दोस्तों आपकी आर्य भाषा। आगे बात समझ में, ये सारी की सारी भाषाएं आर्य भाषा है, ठीक है।
और आर्य कौन है, आर्य कौन थे? तो हम सब जितने भी भारतीय हैं सब आर्यों की संतान है। और दोस्तों आर्य यानी भारतीयों का आगमन भारत में कब से माना जाता है? तो आर्य भारत में आए ईसा पूर्व कब बताइए? 1500। तो जब आर्य ही भारत में ईसा पूर्व 1500 में आए, और चूंकि ये जो भाषा है वो भी आर्यों की भाषा है, तो जब आर्यों का आगमन ईसा पूर्व 1500 में हुआ तो भाषा की शुरुआत भी कब से होनी थी? 1500 से होती। अगर आर्य भारत में ईसा पूर्व 1600 में आ जाते तो भाषा की शुरुआत भी 1600 से हो जाती। अगर आर्य भारत में ईसा पूर्व 3000 में आ जाते तो शुरुआत भी कब से हो जाती? ईसा पूर्व 3000 से हो जाती। तो मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी, और नहीं आ रही तो एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि वैदिक संस्कृत की निम्न समय सीमा ईसा पूर्व 1500 इस आधार पर तय की गई है दोस्तों, क्योंकि ये जितने भी भाषाएं हैं वो आर्य भाषाएं हैं, और आर्यों का आगमन ईसा पूर्व कब से माना जाता है? 1500 से ही माना जाता है। और आर्यों का आगमन 1500 से होने के कारण भाषा की शुरुआत भी कब से मानी गई है? 1500 से ही मानी गई है। मुझे उम्मीद है मेरी बात आपके अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। इसलिए दोस्तों मैंने ग्रामर की शुरुआत में ये बताया था कि वैदिक संस्कृत सभी भाषाओं की जननी नहीं है, बल्कि जो ये जो संस्कृत है ये केवल और केवल आर्य भाषाओं की जननी है। और आर्य भाषा किन की भाषा थी? जितने भी भारतीय हैं उनकी भाषा कौन सी कहलाती है? आर्य भाषा कहलाती है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों ये बात भी आपके समझ में आ गई होगी। अब आपके मस्तिष्क में ये भी प्रश्न उठता होगा कि साहब हिंदी भाषा का उद्भव और विकास भी समझ में आ गया, हिंदी भाषा का वक्त क्या है, कितना माना जाता है, ये बात भी हमें अच्छी तरह से समझ में आ गई। लेकिन आप ये बताइएगा कि वैदिक संस्कृत में तो क्या-क्या लिखे गए, लौकिक संस्कृत में क्या-क्या लिखे गए, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश में क्या-क्या लिखे गए। तो समझिएगा दोस्तों वैदिक संस्कृत में क्या-क्या लिखे गए हैं? वेद। समझ में आ रहे हैं? हमारे जितने भी वेद है सब की रचना किसमें हुई है? वैदिक संस्कृत में। ये वैदिक संस्कृत में क्या-क्या लिखे गए हैं? पुराण। वैदिक संस्कृत के अंतर्गत क्या-क्या लिखे गए हैं? उपनिषद। और दोस्तों हम लोग यूं कह सकते हैं जितने भी ब्राह्मण ग्रंथ है सबकी रचना किसके अंतर्गत हुई है? वैदिक संस्कृत के अंतर्गत। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब आपकी जानकारी के लिए मैं एक महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ कि वैदिक संस्कृत के अंतर्गत वेद, पुराण, उपनिषद, ब्राह्मण ग्रंथ सब लिखे गए हैं। मैं अभी कुछ दिनों पहले की बात है, है कि आप जानते हो प्रार्थना सरकारी विद्यालय में भी होती है, तो प्रार्थना होने के बाद हमारे एक संस्कृत के गुरुजी थे, वो अपना संबोधन बच्चों के सामने प्रस्तुत कर रहे थे। मैं इधर साइड में खड़ा ही था, तो अचानक क्या है इस बात का जिक्र आ जाता है कि वेद क्या थे, वेदों में कौन कौन सी बातें लिखी हुई है। तो संस्कृत वाले गुरुजी बता रहे थे कि प्यारे विद्यार्थियों, वेद बहुत पुराने हैं, इनमें ये ये लिखे गए हैं। तो मैंने गुरुजी से कहा कि आप हमें ये बताइए, बच्चों को सबसे पहले तो बेसिक बातें बताइए कि वेद कब लिखे गए। तो उन्होंने कहा कि सर वेद तो बहुत पुराने हैं। मैंने कहा कितने पुराने हैं? बोले बहुत पुराने हैं। मैंने कहा आप टाइम तो बताइए। सर वेद बहुत पुराने हैं। तो मैंने कहा कब के हैं? बोले त्रेता युग से पहले के लिखे गए हैं। मैंने कहा त्रेता युग कब आया? बोले द्वापर युग से पहले आया। मैंने कहा द्वापर युग कब आया? बोले मन पत्तो ही कौन है। तो दोस्तों पत्ता कौन है ये बात किसी के दिमाग में नहीं आनी चाहिए। आज से आप लोगों के मस्तिष्क में ये प्रश्न कभी भी नहीं उठना चाहिए कि वेद बहुत पुराने हैं, बल्कि आप ये जान लीजिएगा ऑथेंटिक तौर पर कि वेद कब लिखे गए हैं, तो आप ये समझिएगा वेद किस में लिखे गए हैं, वैदिक संस्कृत। तो वैदिक संस्कृत आज से कितने साल पुरानी है? 3520। तो वेद कितने साल पहले लिखे जा चुके हैं? 3520 वर्ष पहले आपके वेद लिखे जा चुके हैं। इसलिए दोस्तों वेद संसार की सबसे ज्ञात व प्राचीनतम व उपलब्ध रचना मानी जाती है। यानी वेद संसार की सबसे प्राचीनतम ज्ञात उपलब्ध रचना मानी जाती है। इससे पहले कोई भी रचना उपलब्ध नहीं होती है और इसलिए कहा जाता है कि संसार की सबसे प्राचीनतम रचना कौन सी है? वेद है, और जिसका समय आज से लगभग 3520 वर्ष पुराना माना जाता है। वेदों की रचना किसने की थी ये यहाँ चर्चा का विषय नहीं होना चाहिए। बस आप ये जानिएगा कि वेद आज से 3520 साल पुराने हैं। पुराण ये भी 3520 साल पुराने हैं। पुराणों की संख्या 18 मानी गई है, वेदों की संख्या 4 मानी गई है। उपनिषद क्या होते हैं? जो भी होते हैं, लेकिन आज से 3500 साल पहले लिखे गए हैं। जैसे हम संस्कृत में पढ़ते थे अरण्यो उपनिषद, कंटोक उपनिषद, समझ रहे हैं आप लोग। ये जितने भी उपनिषद है इनकी रचना किस में हुई है बताइए? वैदिक संस्कृत। यानी इनका समय भी कितना होगा दोस्तों? 3520 वर्ष। जितने भी ब्राह्मण ग्रंथ हैं, ब्राह्मण ग्रंथों की रचना भी किसके अंतर्गत हुई है दोस्तों? वैदिक संस्कृत में। यानी हम लोग यूं कह सकते हैं सरल शब्दों में कि वेद, पुराण, उपनिषद और ब्राह्मण जैसे ग्रंथ है, इनकी रचना आज से 3520 वर्ष पहले हो चुकी थी। ऑथेंटिक बात मैं आपको बता चुका हूं। इसके बाद दोस्तों आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता है कि लौकिक संस्कृत जिसका समय क्या माना जाता है बताइए? आज से लगभग 2800 वर्ष पहले माना जाता है। तो इसके अंतर्गत क्या-क्या लिखे गए हैं तो ये भी आप लोग जान लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, लौकिक संस्कृत के अंतर्गत आपके लिखे गए हैं रामायण, जी हाँ, और महाभारत जैसे जो ग्रंथ है वो किसके अंतर्गत लिखे गए हैं? लौकिक संस्कृत के अंतर्गत। वैदिक संस्कृत के अंतर्गत अभी अभी आपको बताया था मैंने, वेद, पुराण, उपनिषद और जितने भी ब्राह्मण ग्रंथ है सब की रचना किसके अंतर्गत हुई है बताइए? वैदिक संस्कृत के अंतर्गत हुई है। लौकिक संस्कृत में क्या क्या आएंगे? तो लौकिक संस्कृत के अंतर्गत रामायण और महाभारत जैसे आध्यात्मिक ग्रंथों की रचना हुई है। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ ये बात भी जानना बेहद आवश्यक है कि रामायण आज से कितने साल पहले लिखी गई थी। तो आपको बताया जा चुका है कि जो वक्त वैदिक संस्कृत का होगा वही वक्त किसका माना जाएगा? रामायण का। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि रामायण आज से लगभग 2800 साल पहले लिखी जा चुकी थी और महाभारत भी आज से लगभग 2820 वर्ष पहले लिखा जा चुका था। अब आपको ये बताने की जरूरत नहीं है कि रामायण और महाभारत बहुत पहले लिखे जा चुके थे, बल्कि ये बताने की आवश्यकता है कि आज से लगभग 2820 वर्ष पहले रामायण और महाभारत जैसे आध्यात्मिक ग्रंथों की रचना हो चुकी थी। अब देखिएगा, रामायण के रचनाकार का नाम क्या होगा दोस्तों? तो जो रामायण है इसके रचनाकार का नाम वाल्मीकि जी है। आगे बात समझ में। और महाभारत के जो रचनाकार है इनके कौन होंगे बताइए? वेद व्यास। यानी इसके साथ साथ आप ये भी जान सकते हैं कि वाल्मीकि जी का समय क्या होगा। तो वाल्मीकि जी का समय भी वही होगा जो किसका है? रामायण का है। यानी हम कह सकते हैं कि आज से लगभग अट्ठाईस सौ उनतीस वर्ष पहले वाल्मीकि जी का जन्म हुआ होगा और अट्ठाईस सौ उनतीस वर्ष पहले ही वेद व्यास जी का जन्म हुआ होगा। आगे बात समझ में। तो दोस्तों, लौकिक संस्कृत में रामायण और महाभारत लिखे गए हैं। रामायण के रचनाकार का नाम वाल्मीकि जी है और इनके रचनाकार का नाम क्या होगा? वेद व्यास जी। यहाँ तक समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं दोस्तों किसकी? पाली भाषा। तो पाली भाषा में क्या क्या लिखे गए हैं ये भी आप अच्छे से समझ लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, जो पाली भाषा है ये मुख्य रूप से किसकी भाषा होगी? तो जो पाली भाषा है इसके बारे में मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा। पाली मूल रूप से बौद्ध धर्म की भाषा है। जी हाँ, ये जो पाली है ये बौद्ध, और बौद्ध बना कैसे है तो ये पहले आप जान लीजिएगा। बौद्ध शब्द बना दोस्तों बुद्ध में अप्रत्यय लगने से।
बुद्ध में अ प्रत्यय लगने से बौद्ध बना है। आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता होगा कि सब कैसे बना है, प्रत्यय की वजह से किस प्रकार परिवर्तन होते हैं। तो दोस्तों प्रत्यय प्रकरण जब हम पढ़ेंगे तब आपको इसके बारे में डिटेल से बताया जाएगा कि बुद्ध में जैसे ही अ प्रत्यय लगता है तो उ का क्या हो जाता है, औ हो जाता है। ये जानकारी हम लोग प्रत्यय प्रकरण के अंतर्गत पढ़ेंगे। जी हाँ, तो दोस्तों ये बौद्ध धर्म की भाषा मानी जाती है। बौद्ध धर्म की जो भाषा है वो कौन सी है बताइए? पाली भाषा है। यानी महात्मा जो बुद्ध थे उन्होंने अपने तमाम उपदेश, जी हाँ, महात्मा बुद्ध ने अपने सभी उपदेश, महात्मा बुद्ध ने अपने तमाम उपदेश कौन सी भाषा के अंतर्गत दिए हैं? मैं अलग पेन का प्रयोग कर लेता हूं अब। जी हाँ, महात्मा बुद्ध ने अपने सभी उपदेश, सॉरी अनेबल, तो इसको वापस अपन ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अपन तो यहीं आ जाते हैं। तो यहाँ महात्मा बुद्ध, जी हाँ, महात्मा बुद्ध ने अपने तमाम उपदेश, अपने तमाम उपदेश दोस्तों पाली भाषा में दिए। महात्मा बुद्ध ने अपने तमाम उपदेश पाली भाषा के अंतर्गत ही दिए, उपदेश पाली भाषा में दिए। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये उठता है कि साहब महात्मा बुद्ध कौन थे और ये महात्मा बुद्ध कैसे बन गए? तो ये सब जानने के लिए दोस्तों हिंदी के बहुत ही बड़े विद्वान हुए और आपका नाम था मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त द्वारा सन 1932 में रचित एक खंड काव्य है जिसका नाम है यशोधरा खंड काव्य। और 1932 में रचित इस यशोधरा खंड काव्य को यदि आप लोग गहराई से पढ़ेंगे तो हम लोग इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। और दोस्तों सिद्धार्थ का शुरू से गृहस्थ जीवन में मन नहीं लग रहा था। माता पिता को चिंता हुई कि मेरा इकलौता राजकुमार यदि महात्मा बन जाएगा तो मेरा, मेरे इस वंश को आगे कौन बढ़ाएगा। ऐसा सोचकर, विचार करके, चिंतन और मनन करके माता पिता द्वारा राजकुमार सिद्धार्थ का निकाह करवा दिया जाता है। यानी हम लोग यूं कहें कि राजकुमार सिद्धार्थ का यशोधरा के साथ शादी करवा दी जाती है। और कुछ समय पश्चात एक पुत्र की प्राप्ति होती है, उसका नाम राहुल रखा गया। लेकिन दोस्तों ये सब चीज़ें शायद ईश्वर को मंजूर नहीं थी। एक दिन राजकुमार सिद्धार्थ अपने महल के ऊपर टहल रहे थे। तीन अप्रिय घटनाओं ने राजकुमार सिद्धार्थ की दशा व दिशा बदल दी।
प्रथम दिन राजकुमार सिद्धार्थ अपने महल के ऊपर टहल रहे थे। कुछ लोग मुर्दे को नदी में बहाने के लिए लेकर जा रहे थे। राजकुमार सिद्धार्थ को चिंता होती है कि एक न एक दिन मुझे भी लोग इसी प्रकार नदी में बहाने के लिए लेकर जाएंगे। दूसरे दिन राजकुमार सिद्धार्थ फिर महल पर टहल रहे थे। उन्होंने देखा कि एक वृद्धा जो बीमारी से परेशान थी और वो नीचे कह रही थी, हाय राम, हरे राम, उठा ले रे राम, हे प्रभु, हे भगवान। राजकुमार सिद्धार्थ को इस बात को देखकर भी बड़ी चिंता होती है कि मेरा भी बूढ़ापा निश्चित है और एक न एक दिन मुझे भी जैसे कि बुढ़िया बोल रही है वैसे बोलना पड़ेगा। तीसरे दिन की जो घटना है, इस घटना ने राजकुमार सिद्धार्थ की जीवन की दशा और दिशा को पूर्णतः बदल कर रख दिया। तीसरे दिन की घटना ये थी दोस्तों कि राजकुमार सिद्धार्थ फिर अपने महल के ऊपर टहल रहे थे। नीचे एक वृद्धा थी जिसके बाल एकदम सफेद हो चुके थे और उन सफेद बालों को देखकर राजकुमार सिद्धार्थ को बहुत ज्यादा चिंता होती है और वो ये सोचते हैं कि इस वृद्धा की तरह मेरी धर्मपत्नी यशोधरा के बाल भी सफेद हो जाएंगे। और दोस्तों, सफेद बाल वैसे वृद्धावस्था का परिचय माने जाते हैं, लेकिन जो भी मेरे सा, मेरे सामने बैठे हैं स्टूडेंट, उनके ऊपर ये नियम लागू नहीं होता है। कई लोग ये सोचने लग जाए कि साहब हमारे भी बाल सफ़ेद आ रहे हैं तो क्या हम भी वृद्धावस्था की श्रेणी में आ गए? तो ऐसा नहीं है, आज तो जन्मते ही सफ़ेद बाल आ जाते हैं। तो मैं आपको स्पष्ट कर चुका हूँ कि नोट, ये बात वर्तमान परिप्रेक्ष्य पर लागू नहीं होती है। तो आप बिना चिंता के साथ आराम से पढ़िएगा। अगर बाल सफ़ेद भी हो रखे हैं तो चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये जो मेरी बात है ये सिर्फ और सिर्फ राजकुमार सिद्धार्थ पर ही लागू होगी। तो उस घटना को देखकर राजकुमार सिद्धार्थ के मुंह से ये वाक्य या ये कथन सहसा ही निकल पड़ा कि देखी मैंने आज जरा, जरा का मतलब होता है दोस्तों बूढ़ापा, देखी मैंने आज जरा, हो जाएगी एक दिन मेरी यशोधरा, कि मेरी धर्मपत्नी यशोधरा है वो भी एक दिन ऐसी हो जाएगी जैसी ये वृद्धा है। और दोस्तों, अगर बाल सफ़ेद हो जाते हैं तो वो वृद्धावस्था का परिचय माना जाता है। तो इन तीन घटनाओं को के को सोचकर, समझकर और मनन करके राजकुमार सिद्धार्थ अर्धरात्रि को अपनी धर्मपत्नी यशोधरा और अपने एक वर्षीय पुत्र राहुल को सोता छोड़कर केवल्य प्राप्ति के लिए निकल जाते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में ज्ञान प्राप्ति के लिए बोला जाता है, जबकि बौद्ध धर्म में केवल्य प्राप्ति के लिए निकल जाते हैं। और दोस्तों, इस घटना को महाभिनिष्क्रमण भी कहा जाता है। तब उनकी पत्नी जब राजकुमार सिद्धार्थ उन्हें छोड़कर चले जाते हैं तो अपनी सखी से कहती है कि अबे सखी मुझसे कहकर तो जाते हैं, अबे सखी वे मुझसे कहकर तो जाते, जाने कहाँ भटकेगा, कौन सी राहों में जा अटकेगा, मुझे सोता छोड़ चला मेरा मतवाला, अबे सखी वे मुझसे कहकर तो जाते। लेकिन दोस्तों, एक पत्नी की क्या गलानी हो सकती है वो बात तो आप इन पंक्तियों के माध्यम से जान सकते हैं, लेकिन जो ये राजकुमार सिद्धार्थ थे यही जाकर क्या बन गए, आगे महात्मा बुद्ध बन गए। और इन्हीं महात्मा बुद्ध जी ने अपने तमाम उपदेश पाली भाषा में दिए। मुझे उम्मीद है मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो ये महात्मा बुद्ध कौन थे, ये सब चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। दोस्तों, पाली भाषा के अंतर्गत एक और इम्पोर्टेंट बात बता देता हूँ, जातक कथाओं की रचना। जी हाँ, जितनी भी जातक कथाएं हैं तो जातक कथाओं की रचना आपकी किस भाषा में हुई है? पाली भाषा में। प्रश्न ये उठता है कि साहब जातक कथाएं क्या होती है? तो जातक कथाएं महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित जो कथाएं हैं उन्हें जातक कथा कहा जाता है। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, जैसे हमारा हिंदू धर्म है वैसे बौद्ध धर्म भी पुनर्जन्मवाद को मानता है। और ऐसे ही महात्मा बुद्ध के जो पूर्व जन्म से संबंधित कथाएं थी वो सारी की सारी कथाएं क्या कहलाई? जातक कथाएं कहलाई। पाली भाषा के अंतर्गत लगभग 500 से ज़्यादा जातक कथाएं लिखी जा चुकी है। और दोस्तों, ये बात मैं आपको इसलिए भी बताने जा रहा हूँ कि पाली मेरा एक फेवरेट सब्जेक्ट रहा है और हिंदी के साथ साथ मैंने पाली जो सब्जेक्ट है उसमें भी पीजी कर रखा है। तो जातक कथाओं की रचना भी किस में हुई है? पाली भाषा के अंतर्गत। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट बात, ये आपका हो गया विसर्ग। जी हाँ, विसर्ग तथा हम लोग कह सकते हैं रेखा भी पाली भाषा के अंतर्गत अभाव होता है। यानी सरल शब्दों में बात इस प्रकार है दोस्तों कि न तो पाली भाषा में विसर्ग होता है और न ही पाली भाषा में क्या होता है, र होता है। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता होगा कि साहब आपको कैसे पता कि र नहीं होता है? तो आप ये देखिएगा, एक शब्द मैं आपके सामने लिखता हूँ, जैसे इसको मैं समझा देता हूँ। हाँ, जैसे आपके सामने है, हाँ, मैं बता रहा हूँ, इसके अंतर्गत एक तो क्या नहीं होता, विसर्ग नहीं होता और रे का भी अभाव होता है। जैसे ये हम लोग बात करते धर्म पद, तो पाली भाषा के अंतर्गत धर्म पद नहीं होता, बल्कि पाली भाषा में क्या होता है? धम्म पद। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि इसके अंतर्गत क्या होता है? विसर्ग भी नहीं होता है, और इसके अंतर्गत आपका क्या होगा? रे का भी अभाव होता है। यहाँ एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देना चाहूंगा, जो पाली भाषा होती है उसके अंतर्गत स, ये आपका कौन सा हो जाएगा? मैं एक बार ऊपर ही लिख देता हूं, आप लोग अच्छे से समझ लीजिएगा यहां तक। जी हाँ, जो पाली भाषा है इसकी हम लोग चर्चा कर रहे थे दोस्तों। तो पाली भाषा के अंतर्गत जो पाली भाषा है इसके अंतर्गत श, इसको हम बोलते हैं तालव्य। जी हाँ, ये जो श है इसको हम बोल सकते हैं तालव्य श और तालव्य। और एक होता है स जिसको हम लोग कह सकते हैं मूर्धन्य। यहाँ जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, ये नीचे नीचे तालु है, श यहाँ से बोलता है इसलिए इसको तालव्य श कहा जाता है। ये मूर्धन्य स यानी मसूड़ों से बोलता है इसलिए इसे मूर्धन्य स कहा जाता है। हम लोग क्या बताने जा रहे हैं समझिएगा। श श का पाली भाषा में प्रयोग नहीं होता, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। बल्कि इसके अंतर्गत जो प्रयोग होता है वो किसका होता है? स, जिसको हम लोग कह सकते हैं दंते स। यानी पाली भाषा के अंतर्गत न तो तालव्य श का प्रयोग होता है और न ही दोस्तों मूर्धन्य स का प्रयोग होता है, बल्कि जिस स का प्रयोग होता है वो कौन सा है? दंते स है। यहाँ से दोस्तों 2011 के व्याख्याता भर्ती परीक्षा में एक प्रश्न पूछा गया था कि सम्राट अशोक के समय, जी हाँ, सम्राट अशोक के समय राजभाषा कौन सी थी? जी हाँ, एक बार फिर से समझिएगा, सम्राट अशोक के समय राजभाषा कौन सी मानी जाती है दोस्तों? ये प्रश्न 2011 की फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता भर्ती में पूछा जा चुका है। और आप ये भी जान लीजिएगा तो इसका जो उत्तर होगा वो कौन सा होगा? सम्राट अशोक के समय राजभाषा कौन सी थी? अब कई विद्यार्थियों ने कहा कि साहब ये तो इतिहास का प्रश्न है, इसका हिंदी से क्या मतलब है? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हिंदी का भी अपने आप में एक ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य रहा है। हम लोग कह सकते हैं कि हिंदी भी अपने आप में एक इतिहास को दोहराती है। तो दोस्तों ये जानने के लिए हमें पहले जाना पड़ेगा सम्राट अशोक के पास, और सम्राट अशोक का जो समय है वो माना जाता है ईसा पूर्व दो से 300 के मध्य, यानी यहां आएगा। और ये जो भाषा थी वो कौन सी थी बताइए? पाली थी। तो हम कह सकते हैं कि सम्राट अशोक के समय दोस्तों जो राजभाषा थी वो कौन सी होगी बताइए? पाली। क्यों? क्योंकि पाली का समय ईसा पूर्व 500 से 1 के मध्य और सम्राट अशोक का जो समय है, जीवन काल है, वो भी ईसा पूर्व 300 से लेकर ईसा पूर्व 200 के मध्य का माना जाता है। इसलिए दोस्तों सम्राट अशोक के समय जो राजभाषा थी वो कौन सी थी बताइए? पाली। आगे बात समझ में। ये थी दोस्तों पाली से संबंधित महत्वपूर्ण बातें हैं। अब आपकी जानकारी के लिए मैं फिर से बताने जा रहा हूं, पाली के बाद में हम लोग चर्चा करते हैं प्राकृत भाषा। प्रश्न ये उठता है कि प्राकृत भाषा क्या है? तो दोस्तों जैसे पाली बौद्ध धर्म की भाषा मानी जाती है, ऐसे प्राकृत मुख्य रूप से जैन धर्म की भाषा मानी जाती है। जी हाँ, यानी जो जैन धर्म की भाषा थी वो कौन सी मानी जाती है? प्राकृत भाषा। और जैसे ही हम लोग बात कर रहे थे कि महात्मा बुद्ध ने अपने तमाम उपदेश किस भाषा में दिए हैं? पाली भाषा में। ऐसे ही पहले आप लोग जैन के बारे में समझ लीजिए। जैन शब्द बना है जिन प्लस ऐसे, और जिनका मतलब होता है दोस्तों इंद्रियां, जिन्होंने अपनी इंद्रियों को जीत लिया है उसे जैन कहा जाता है। एक बार फिर से समझिएगा ये बना कैसे, तो जिन में अप्रत्यय लगने से जैन बनता है, कैसे बनता है, ये सब चीजें हम लोग प्रत्यय प्रकरण के अंतर्गत गहराई से पढ़ेंगे। आगे बात समझ में, तो प्राकृत जैन धर्म की भाषा है और हम यूं कहें कि महावीर जैन महावीर स्वामी के जो उपदेश थे वो आपके किस भाषा में लिखे गए हैं, दिए गए हैं, तो महावीर स्वामी के उपदेश आपके प्राकृत भाषा के अंतर्गत देखने को मिलते हैं। ऐसे दोस्तों प्राकृत के बाद में हम बात करते हैं अपभ्रंश की। तो अपभ्रंश क्या है, नाम से पता चल रहा है, अ प प्लस भ्रंश से बना है अपभ्रंश, जिसका मतलब है भाषा का बिगड़ा हुआ रूप। जी हाँ, भाषा का बिगड़ा हुआ रूप अपने आप में अपभ्रंश कहलाता है दोस्तों। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न ये उठता है कि साहब भाषा का बिगड़ा हुआ रूप अपभ्रंश कैसे हो सकता है, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा। देखिएगा, कालिदास के जितने भी नाटक हैं या फिर उपन्यास है, जिनके अंतर्गत मेघदूत, ऋतुसंहार, विक्रमोर्वशीय, कुमार संभव है, इनमें उच्च वर्ग के पात्र यानी राजा और रानी द्वारा जिस भाषा का इस्तेमाल किया गया वो भाषा तो कौन सी थी दोस्तों? संस्कृत। और अधम गति के पात्र, अधम का मतलब होता है निम्न श्रेणी के पात्र, नौकर, चाकर और सेवकों द्वारा दोस्तों जिस भाषा का इस्तेमाल किया गया वो भाषा कौन सी थी? अपभ्रंश। तो इसका मतलब अपभ्रंश क्या हुआ? संस्कृत जो भाषा है इसका बिगड़ा हुआ रूप क्या कहलाया? अपभ्रंश। एक बार पुनः समझ लीजिएगा कि कालिदास के जितने भी नाटक है उनमें उच्च वर्ग के पात्रों द्वारा जिस भाषा का प्रयोग किया गया वो भाषा तो कौन सी थी बताइए? संस्कृत। और निम्न श्रेणी के पात्रों द्वारा जिस भाषा का प्रयोग किया गया वो कौन सी थी? अपभ्रंश। तो अपभ्रंश क्या है? संस्कृत भाषा का बिगड़ा हुआ रूप क्या कहलाता है? अपभ्रंश। इसलिए अपभ्रंश का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? भाषा का बिगड़ा हुआ रूप। अब इसके बाद आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता है कि अपभ्रंश के जो सात क्षेत्रीय रूप है उनमें से कौन सा ऐसा रूप था जिससे हिंदी भाषा का उद्भव विकास माना जाता है? तो सात में से एक रूप का नाम कौन सा है? शौरसेनी। इस शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी भाषा का उद्भव और विकास माना जाता है। दोस्तों यहाँ अब आपको शौरसेनी के बारे में समझना चाहिए। शौरसेनी शब्द बना है शूरसेन प्लस ई से, यानी बात साफ है, शूरसेन में ई प्रत्यय लगने से क्या बन गया? शौरसेनी। और दोस्तों कैसे बन गया? तो जैसे ई प्रत्यय लगता है तो ऊ का क्या हो जाता है? औ हो जाता है। डिटेल से चर्चा हम लोग प्रत्यय प्रकरण के अंतर्गत करेंगे, लेकिन यहां आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, शूरसेन एक जनपद का नाम है जिसका संबंध जहां तक मैं सोचता हूं महाराष्ट्र से है, और महाराष्ट्र जनपद से संबंधित होने के कारण इसका नाम क्या रखा है? शौरसेनी रखा है। अरे भाई एक सामान्य बात है, जैसे ढूंढाड़ी नाम कैसे पड़ा, तो इसके दो अर्थों में इसको हम समझ सकते हैं। नंबर एक देखिएगा, अगर हम बात करें शाब्दिक दृष्टि से तो दोस्तों ढूंढ का मतलब होता है टीले। यहाँ बहुत बड़े बड़े टीले थे और टीलों का जो क्षेत्र था वो क्या कहलाया? ढूंढाड़। और ढूंढाड़ में जो बोली बोली जाने लगी उसका नाम क्या रखा गया? ढूंढाड़ी। अगर दोस्तों इसके ऐतिहासिक अर्थ की हम बात करें तो यहाँ पुराने समय में एक ढूंढ नदी बहा करती थी और ढूंढ नदी के आसपास का जो क्षेत्र था वो ढूंढाड़ हो गया, और ढूंढाड़ में जो बोली बोली जाने लग गई उसका नाम क्या हो गया? ढूंढाड़ी। इसी प्रकार शूरसेन जनपद में जो बोली बोली जाने लग गई उसका नाम क्या रखा गया दोस्तों? शौरसेनी। आगे बात समझ में। और शौरसेनी अपभ्रंश से जिस भाषा का उद्भव और विकास माना जाता है उस भाषा का नाम क्या हो जाएगा बताइएगा? हिंदी। यहां तक बात समझ में आ गई। अब आपके मस्तिष्क में यह भी प्रश्न उठता है दोस्तों कि क्या हिंदी शब्द का सबसे पहले प्रयोग भाषा के लिए होता था? जैसा कि आज हम वर्तमान में देखते हैं, हम लोग आपस में बात करते हैं कि कहाँ जा रहे हैं, तो हम लोग एक दूसरे से बातचीत करते समय ये बताते हैं कि मैं हिंदी विषय पढ़ने जा रहा हूँ या जा रही हूँ, यही तो बात करते हैं ना। लेकिन दोस्तों प्रारंभ में, जी हाँ, प्रारंभ में हिंदी शब्द का प्रयोग, इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, हिंदी शब्द का प्रयोग भाषा के लिए नहीं होता था, भाषा के लिए न होकर, अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता है कि किसके लिए होता था, तो, तो दोस्तों प्रारंभ में हिंदी शब्द का प्रयोग भाषा के लिए न होकर ये भारतीय के लिए होता था। यानी हम लोग शुरुआत में हिंदी शब्द का प्रयोग किसके लिए करते थे? भारतीयों के लिए। अब आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठता होगा कि साहब आपको कैसे पता कि प्रारंभ में हिंदी शब्द का प्रयोग भारतीयों के लिए किया जाता था? तो दोस्तों आप समझ लीजिएगा, उर्दू के एक मशहूर शायर हुए हैं और जिनका नाम है शायर इकबाल। जी हाँ, और इन शायर इकबाल ने लिखा भी है और आपने पढ़ा भी होगा कि हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। इसका मतलब क्या हुआ? हिंदुस्तान हमारा, इसका मतलब क्या हुआ? हिंदी है हम, यानी भारतीय हैं हम, और वतन है हिंदुस्तान हमारा, और ये देश क्या है? हिंदुस्तान हमारा देश है। तो दोस्तों शुरुआत में हिंदी शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ बताइए? भाषा के लिए हुआ है। माफी चाहूँगा, शुरुआत में हिंदी शब्द का प्रयोग भारतीयों के लिए हुआ है और धीरे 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 कालांतर में जाने के बाद इस शब्द का प्रयोग दोस्तों किसके लिए होने लग गया? भाषा के लिए होने लग गया। तो दोस्तों हिंदी अपने आप में एक भाषा है। मुझे उम्मीद है आज जो भी टॉपिक आपको पढ़ाया अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से रिपीट करने जा रहा हूं, आप संक्षिप्त में इसको समझ सकते हैं। देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों ने चर्चा की है कि साहब हिंदी शब्द कैसे लिखते हैं। तो मैंने आपके सामने बोर्ड पर लिखा था हिंदी, हिंदी, शंकर, शंकर, संचय और संचय, इन दोनों रूपों में से कौन से रूप शुद्ध है तो मैं आपको बता चुका हूं। व्यवहारिक दृष्टि से तो दोस्तों दोनों ही रूप शुद्ध है, लेकिन प्रतियोगी परीक्षाओं के हिसाब से अगर बात करें तो इन दोनों रूपों में से प्रारंभिक सभी रूप अधिक मात्रा में शुद्ध व प्रमाणिक माने जाते हैं। अब आपके मस्तिष्क में यहाँ ये प्रश्न उठता होगा कि प्रारंभिक सभी रूप अधिक मात्रा में शुद्ध और प्रमाणिक क्यों माने जाते हैं, तो आप समझिएगा, सन 1935 में हिंदी के बहुत बड़े विद्वान हुए, आपका नाम था डॉक्टर श्याम सुंदर दास, और आपने सुझाव दिया था कि हिंदी में जितने भी पंचम वर्ण हैं उनके स्थान पर किसका प्रयोग किया जाना चाहिए, अनुस्वार का। यहाँ आप देख सकते हैं न पंचम वर्ण है, किसका प्रयोग हो रहा है, अनुस्वार का। ग के स्थान पर अनुस्वार, ये के स्थान पर अनुस्वार। इसलिए दोस्तों प्रारंभिक सभी रूप द्वितीय रूपों की अपेक्षा अधिक मात्रा में शुद्ध व प्रमाणिक माने जाते हैं। इसके बाद हम लोगों ने चर्चा की थी दोस्तों कि हिंदी भाषा का उद्भव और विकास कहाँ से हुआ है। तो हिंदी भाषा का उद्भव और विकास जैसा कि आपको बताया जा चुका, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश से। इसके बाद हम लोगों ने चर्चा की है कि हिंदी भाषा कितने साल पुरानी भाषा है, तो ये बात भी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। वैदिक संस्कृत में क्या क्या लिखे गए हैं, लौकिक संस्कृत में क्या क्या लिखे गए हैं, पाली में क्या, प्राकृत में क्या, अपभ्रंश में क्या और हिंदी भाषा में क्या क्या लिखे गए हैं। मुझे उम्मीद है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि आपको समझ में आ गया है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप शेयर कीजिएगा और अपनी राय ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसे लगा। राम राम सा, धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.